Jharkhand के CM hemant soren लापता, तलाश रही ED की टीम, बीएमडब्ल्यू कार जब्त, एयरपोर्ट पर अलर्ट। ED की टीम Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant soren को जगह-जगह तलाश कर रही है। इससे पहले ED की टीम उनके दिल्ली स्थित घर सहित तीन ठिकानों पर छापेमारी भी कर चुकी है। दरअसल दसवां सम्मन जारी करने के बाद आज ED ने उनके ठिकानों पर छापेमारी की। Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant soren कथित लैंड स्कैम में जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में बुरी तरह घिरते नजर आ रहे हैं। प्रवर्तन निदेशालय की टीम ने सोमवार को Soren के दिल्ली के शांति निकेतन स्थित घर सहित तीन ठिकानों पर सुबह सात बजे से छापेमारी शुरू की, जो देर रात तक चली। ED की टीम को यहां Soren तो नहीं मिले, लेकिन जाते वक्त टीम उनकी बीएमडब्ल्यू कार अपने साथ ले गई। जिस कार को ED ने जब्त किया वह हरियाणा नंबर की है। एहतियात बरतते हुए ED की टीम ने hemant soren को लेकर एयरपोर्ट पर भी अलर्ट जारी किया है। इस बीच यह जानकारी भी सामने आई है कि सत्ता पक्ष गठबंधन के विधायकों को अपने बैग और सामान के साथ रांची में एक जगह इकट्ठा होने के लिए कहा गया है। कांग्रेस के विधायक और मंत्री मुख्यमंत्री आवास पहुंच रहे हैं। इस बीच बीजेपी सांसद निशिकांत दुबे ने CM hemant soren पर निशाना साधा है। दुबे ने कहा है कि hemant soren ने झामुमो और कांग्रेस के साथ ही सहयोगी विधायकों को सामान और बैग के साथ रांची बुलाया है। उन्होंने आगे कहा कि उनकी जानकारी के मुताबिक Kalpana Soren को मुख्यमंत्री बनाने का प्रस्ताव आया है। मुख्यमंत्री ने सूचना दी है कि ED की पूछताछ के डर से वे सड़क मार्ग से रांची पहुंचकर अपने अवतरित होने की घोषणा करेंगे। दरअसल hemant soren शनिवार की देर रात अचानक दिल्ली रवाना हो गए थे। उन्होंने एक चार्टर्ड फ्लाइट से उड़ान भरी थी। तब बताया गया था कि कुछ राजनीतिक मुलाकात करने के लिए दिल्ली गए हैं, वहां वह कानूनी सलाह भी लेंगे। इससे पहले ED ने उन्हें दसवां सम्मन भेजा था और उनतीस जनवरी से इकतीस जनवरी के बीच पेश होने के लिए कहा गया था। अगर वह ED के सामने पेश नहीं होते हैं तो एजेंसी उनके घर पर जाकर पूछताछ करेगी। इससे पहले बीस जनवरी को ED भूमि घोटाला मामले में Jharkhand के मुख्यमंत्री से पूछताछ करने के लिए रांची पहुंची थी। इस महीने की शुरुआत में Soren ने केंद्रीय एजेंसी को पत्र लिखकर कहा था कि वह भूमि घोटाला मामले में उनका बयान उनके ऑफिशियल घर पर दर्ज कर सकते। ED ने Soren को तेरह जनवरी को आठवां सम्मन जारी कर सोलह से बीस जनवरी के बीच मौजूद रहने को कहा था। इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट कर जरूर बताएं।